Omshanti. amulya rathan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। समर्पण, ये शब्द जब एक आम व्यक्ति सुनता है तो उसे कुछ कठिन लगता है, क्योंकि गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए परमात्मा को सब कुछ अर्पित करना ये संभव सा नहीं लगता। परंतु परम पिता परमात्मा न केवल हमें ये समझाते हैं कि समर्पण का यथार्थ अर्थ क्या है, परंतु हमें समर्पणता से मिलने वाली अद्भुत प्राप्तियों के बारे में भी अवगत कराते हैं। आज हम ईश्वरीय महावाक्यों के ज़रिए इन्हीं गहराइयों के बारे में जानेंगे और समझेंगे। और हमेशा की तरह हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय raju bhai साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। तो सर, पिछले एपिसोड में हम बात कर रहे थे 24 जनवरी 1970 के महावाक्यों के बारे में, और जिसका टॉपिक था कि ब्राह्मणों का मुख्य धंधा समर्पण करना और कराना। भाई साहब, हम शुरुआत करते हैं ईश्वरीय महावाक्यों से। परमात्मा ने एक बहुत ही सुंदर लाइन कही जो कि हम गीता में भी पढ़ते आए हैं, नष्टो मोहा स्मृति लब्धा पर। परमात्मा कहते हैं कि नष्टो मोहा की लास्ट स्टेज कहाँ तक है? जितना नष्टो मोहा बनेंगे उतना ही स्मृति स्वरूप बनेंगे। तो स्मृति को सदा कायम रखने का साधन है नष्टो मोहा बनना। तो सब सबसे पहले हम जानेंगे स्मृति लब्धा नष्टो मोहा, इसका क्या तात्पर्य है?
हम सबका कहीं न कहीं बुद्धि योग फंसा हुआ है चाहे देह में, चाहे संबंधों में, चाहे कहीं अपने स्वभाव संस्कार के अंदर।
जी। जी।
और वो बुद्धि फंसे होने के कारण परमात्मा की याद निरंतर नहीं रहती।
जी।
स्मृति लब्धा माना निरंतर एक के याद में रहना, उस परमात्मा की याद में रहना।
जी।
लेकिन जब तक हमारा मोह नष्ट नहीं हुआ, देह, संबंध, पदार्थ सब, जब तक हमने इनको मेरा समझा है, मेरे हैं, मेरे हैं, मेरे हैं, तो भगवान वही गीता में भी यही कह रहे हैं, जब तक अर्जुन का मोह नष्ट नहीं हुआ तब तक उसको स्मृति लब्धा का वरदान नहीं मिला।
हम्म। जी।
माना वो युद्ध के लिए तैयार ही नहीं हुआ।
हम्म, हम्म,
परमात्मा की याद में रह करके विकारों को जीत ले, विकारों से युद्ध है ये तो एक अलग प्रकार की युद्ध वहाँ दिखाई गई है।
जी।
लेकिन परमात्मा हम सबको हर विकार पर विजय प्राप्त कराना चाहते हैं।
हम्म,
तो सबसे जो कठिन बात है संबंधों में आजकल, वो मोह है, अटैचमेंट।
जी।
इतना एक दूसरे के साथ सोचते हैं कि अगर हमारा मोह नहीं होगा तो हम बच्चों की पालना कैसे करेंगे, मोह नहीं होगा तो हम ये काम नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
मोह तो जरूर है, प्रवृत्ति वाले समझते हैं ऐसा। और परमात्मा कहते हैं बच्चे तो सब आज हैं कल नहीं है। उन्होंने तो सीधा ही गीता में कहा है, हे अर्जुन ये सब मरे पड़े हैं, क्योंकि इनके साथ पार्ट बजाओ, पार्ट बजाते बजाते ये स्मृति रखो कि आज है कल तो सबको शरीर बदलना ही है, तो तुम्हारा मोह नहीं रहेगा, अटैचमेंट नहीं रहेगी।
जी।
तो जब तक हमने अटैचमेंट को नहीं समाप्त किया है तब तक परमात्मा की याद निरंतर नहीं रह सकती।
हम्म।
उसकी याद में रहने के लिए सब देह और संबंधों को भूलना पड़ता है।
और बुद्धि जाती उनकी तरफ है जहाँ अटैचमेंट है।
हाँ, अटैचमेंट होती है। और अटैचमेंट वास्तव में स्नेह और अटैचमेंट को लोगों ने एक समझ लिया है।
जी।
स्नेह एक बहुत बड़ी शक्ति है।
हम्म।
परमात्मा अपने प्रवृत्ति में रहने वाले बच्चों को स्नेह स्वरूप बनाते हैं।
हाँ जी।
स्नेह से पालना करो।
हम्म।
जैसे आज कोई नर्स है, डॉक्टर है, बहुत स्नेह से बच्चों की, बीमारों की पालना करते हैं।
हम्म।
उनके पास कोई रोग है, कोई प्रकार की तकलीफ है, उसको दवाई देंगे, भोजन देंगे, संभालेंगे, लेकिन उनका मोह नहीं होता।
हम्म। हम्म।
कोई कारण से अगर मान लो शरीर छूट भी गया उसका, तो उनको रोना धोना नहीं आएगा, क्योंकि वो सेवा किया, सेवा उनका फर्ज है, फर्ज पूरा किया।
हाँ जी। हाँ जी।
परमात्मा अभी हम सबको कहते हैं कि ऐसे ही फर्ज की रीति से अपने कर्तव्य को पालन करो, लेकिन मोह रख करके उसके पीछे दुखी हो जाना, एक बहुत रमणीकता से एक मिसाल परमात्मा हम सबको बंदर का देते हैं।
हम्म। जी।
जैसे बंदर के बच्चे होते हैं ना, बंदरिया साथ में रखती हैं, अगर कोई कारण से बच्चा मर जाता है तो उस मरे हुए को भी सदा साथ लेकर के घूमते हैं, छोड़ती नहीं है जब तक उसकी हड्डियां गिर न जाएं।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
इतना मोह होता है। तो परमात्मा कहता है कि ये मोह ठीक नहीं है, ये दुख देने वाला है।
जी।
कलयुग में अगर किसी से मोह रखा और अचानक वो कुछ हो गया तो सदा दुखी होते रहेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
इसलिए इनके साथ पार्ट बजाओ, संबंध निभाओ, स्नेह युक्त व्यवहार करो, स्नेह से पालना करो, स्नेह से पढ़ाओ लिखाओ, बड़ा करो, योग्य बनाओ, लेकिन मोह नहीं रखो।
जी। हम्म।
मोह सदा दुख देता, मोह एक विकार है।
हम्म।
तो इसलिए परमात्मा हम सबको नष्टो मोहा, मोह नष्ट हो जाए, खत्म हो जाए, तब परमात्मा की याद रहेगी।
परमात्मा ने कहा कि, अ, नष्टो मोहा, ये स्थिति जो है हमारी सहज कैसे हो जाए, तो उससे संबंधित परमात्मा कहते हैं कि नष्टो मोहा बनना सहज है या मुश्किल है? जब आप अपने को समर्पण कर देंगे तो फिर सभी सहज हो जाएगा। अगर अर्पण न करके अपने ऊपर रखते हो तो मुश्किल भासता है। सहज बनने का मुख्य साधन है समर्पण करना। बाप को जो चाहिए वो करावे। जैसे मशीन होती है तो उन द्वारा कारखाना चलता है। मशीन का काम है कारखाने को चलाना। वैसे हम निमित्त हैं और चलाने वाला जैसे चलावे।
क्योंकि हम सबने अपना अपना समझ लिया है, मेरा परिवार, मेरे बच्चे, मेरा घर, मेरी दुकान, ये जो मेरापन है यही दुख का कारण है।
हम्म।
परमात्मा हम सबको कहते हैं इस मेरेपन को अर्पण करो।
हम्म।
जो तुमको पार्टधारी मिले हैं पार्ट बजाने के लिए, साथी संबंधी, ये सब परमात्मा के देन है। अगर ये स्मृति से चलेंगे ना, उसने दिया है, हमको संभालना है, तो ट्रस्टीपन की भावना रहेगी।
हम्म।
अपने आप को निमित्त समझ करके व्यवहार में आएंगे, कर्म करेंगे, लेकिन उनके कोई भी कार्य से दुखी नहीं होंगे।
जी। बिल्कुल।
आज जो दुख हो रहा है वो समझते हैं मैंने इसको इतना पढ़ा लिखा के बड़ा किया, इसको इतना योग्य बनाया, अब ये जब बड़ा हो गया तो मेरा कहना नहीं मानता।
हम्म। हम्म।
मेरापन उसको दुखी कर रहा है व्यक्ति, और मेरेपन के कारण ही आज इतनी परेशानियां खड़ी हो गई।
हम्म। हम्म।
मान लो आज कोई चीज़ में बहुत हमारा मोह है, ममता है, मोह और ममता दो शब्द आते हैं।
जी। हाँ जी।
मोह ऐसे संबंधों में होता और ममता इन वस्तुओं में, पदार्थों में, जो भी साधन उनमें होती।
हम्म।
कहते हैं एक सेठ जी ने बहुत मेहनत करके अपने लिए कुछ नहीं किया, लेकिन मेरे बच्चों के लिए, मेरे बच्चों के बच्चे आएंगे उनके लिए, पुत्रों के लिए मैं एक बहुत बड़ी कोठी बना दूं।
हाँ जी। हाँ जी।
बहुत पैसा इकट्ठा करते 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 जो कमाई थी सब उसमें लगाते गए।
हम्म।
बन करके बिल्डिंग खड़ी हो गई बहुत अच्छी, और रोज़ उसको देख के खुश होते रहे, खुश होते रहे, खुश होते थे।
जी।
अचानक कोई शॉर्ट सर्किट हुआ बिजली का, उसमें आग लग गई। तो बच्चे छोटे छोटे जानते थे बाबूजी ने बड़ी मेहनत से बिल्डिंग बनाई है, इनका इसमें बहुत मोह हो गया है।
हाँ जी।
तो उन्होंने दौड़ दौड़ के आए, बाबूजी आपकी बिल्डिंग को आग लग गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब बाबूजी ने सुनते ही उनको चक्कर आ गया, बेहोश होने लगे एकदम।
हम्म।
मैंने सारी ज़िंदगी जो मेहनत करके इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाई, मेरे आंखों के सामने जल, अब मुझे नहीं जीना, बस तड़फने लगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनका बच्चा बड़ा समझदार था। बच्चा आया सामने, कहता बाबूजी क्या हुआ? अब मुझे नहीं जीना, मैंने सारी ज़िंदगी कैसे कैसे पैसा कमाया और इतनी बड़ी बिल्डिंग बना के खड़ी की, मैंने क्या लक्ष्य रखा था, क्या मेरे सामने हो रहा है। दुखी हो रहा, बहुत परेशान, बीपी बढ़ गया।
हम्म।
बच्चा कहता बाबूजी आपको मैंने बताना भूल गया, ये बिल्डिंग तो मैंने बेच दी है, ये तो अपनी है ही नहीं।
हम्म।
चेक का एक टुकड़ा दिखा दिया सामने कि बाबूजी ये तो पैसा हमारे हाथ में आ चुका है, सौदा हो गया है, ये अपनी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बस वो मेरापन ज्यों संकल्प से खत्म हुआ तो सारा नॉर्मल हो गया जीवन, खुश हो गया कि अपना है ही नहीं, जल रहा है वैसा ही, लेकिन जहाँ अपनापन था, मेरापन था, वहाँ दुख था।
हम्म। हम्म। जी।
और जब उसने समझा ये मेरा नहीं है तो सुखी हो गया।
हम्म। भाई साहब, अ, इसी से संबंधित परमात्मा ने बहुत ही सुंदर महावाक्य कहे हैं कि ऐसे समझने से मुश्किलात नहीं फील होगी, यह स्थिति दिन प्रतिदिन परिपक्व करनी है।
बहुत अच्छी बात, परमात्मा हम सबको ममत्व तो खत्म करने के लिए, मोह को नष्ट करने के लिए विधि बताते हैं।
जी।
जो कुछ हम सबने सेवाएं की हैं, जो हमने कुछ क्रिएटिव कार्य किए हैं, अगर हम उनको अपना समझ करके चलते हैं तो उसमें हमारा मोह रहता है।
जी। हाँ जी। हाँ जी।
वो समझते हैं ये मेरा है, अगर कुछ नुकसान हो गया तो दुख होगा।
बिल्कुल।
अगर समझ लेते हैं कि परमात्मा ने कराया, ये सब परमात्मा की रचना है, उनका ये कार्य है। जैसे आज इतना बड़ा ईश्वरीय विश्वविद्यालय चल रहा है, हमारी दादियाँ निमित्त हैं और निमित्त होने के कारण वो समझती हैं सब परमात्मा का है, इसलिए कुछ भी नीचे ऊपर अगर हो भी जाता थोड़ा बहुत, समझती वो बैठा है, कराने वाला वो है, हम तो निमित्त हैं।
हम्म। जी।
तो इससे बहुत हल्के रहते हैं, अर्पण करके चलते हैं।
हाँ जी।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं प्रवृत्ति में रहते हो, परमात्मा कोई किसी की चीज़ लेता नहीं है, लेकिन अगर बुद्धि से हम उसको समर्पित कर देते हैं और फिर समर्पण करने के बाद हम उसको संभाल करके चलाते हैं तो हमारा मोह नहीं रहता, हम नष्टोमोहा बन जाते।
जी। हाँ जी। हम्म।
और बहुत सरल रीति से जैसे परमात्मा जो कराए, जैसे चलाए, जैसे रखे, जिस हालत में रखे, हर परिस्थिति में अपनी स्थिति को ठीक रख सकता है।
हम्म।
तो इसलिए समर्पण करने से सहज ही मोह खत्म हो जाता।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
जहाँ पर भी ममताएं होती, दुख के कारण बनते, उनको हम सहज पार कर सकते हैं।
फिर सब आगे चलकर परमात्मा कहते हैं कि जितना स्वयं को समर्पण करते हैं परमात्मा के आगे, उतना ही परमात्मा भी उन बच्चों के आगे समर्पण होते हैं। अर्थात जो परमात्मा का खजाना है वह स्वतः ही उनका बन जाता है।
वैसे लौकिक जीवन में भी अगर कोई व्यक्ति अपना सब कुछ किसी के आगे ऑफर करता है तो वो भी कहता है जो हमारे पास है वो आपका है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
जी। हाँ जी। जी। हाँ जी।
आज लौकिक में भी जहाँ स्नेह होता है, जहाँ समर्पण भाव होता है, सेवा भाव होता है, अगर कोई एक मदद करता है तो दूसरा भी सामने से ऑफर करता है कि आपने हमारे लिए इतना किया, आपके लिए हमारा सब खुला हुआ है।
हम्म।
तो परमात्मा भी देखते हैं कि बच्चों ने जब सब कुछ कह दिया तेरा है, तन तेरा, मन तेरा, धन तेरा, तो उसके पास जो कुछ अविनाशी है, सुख है, शांति है, ज्ञान है, गुण है, कहता बच्चे तुम इसके मालिक हो।
हाँ जी।
हमने उसको अर्पित किया, उसने अपनी शक्तियां हमको अर्पित कर दी, हम उसके मास्टर बन गए।
यानी यदि हमें ईश्वरीय सुख का, शांति का अनुभव नहीं हो रहा तो हमें ये चेक करना है।
तो जरूर अर्पण में कमी है।
हम्म।
अगर मैंने अर्पण कर दिया, ये संकल्प भी बाबा आप जैसे चलाएं, जो सोचे, जो कहेंगे वही सोचेंगे, जो कहेंगे वही बोलेंगे, जो आपकी श्रीमत है वही सुनेंगे, ये हमने समर्पण किया जैसे, तो नेचुरल है, उसके पास जो शांति है, सुख है, आनंद है, वो हमारे जीवन में आता जाएगा।
हम्म। हम्म। जी। जी। तो इसके लिए कोई सेंटर पर समर्पित होना या फिर जी, जी, जी।
नहीं नहीं, ये तो स्थूल में समर्पण होने की बात ही नहीं है। कहीं पर भी रहते हुए बुद्धि से समर्पित होना है।
हाँ जी।
अगर बुद्धि समर्पित है कि परमात्मा का ये कार्य है, परमात्मा की ये फैक्ट्री है, परमात्मा की ये दुकान है, उसने मुझे दिया है, दाता वो है, ये सब उसी का है।
जी।
तो आज कितने सारे परिवार सब कार्य व्यवहार संभाल रहे हैं, लेकिन कभी भी भारी नहीं होते, बोझ नहीं लेते, होगा नहीं होगा, क्या होगा, बैठा है मालिक वो है, हम तो मैनेजर्स हैं, जो उसने हमको कहा है वो हम कर रहे हैं।
जी। जी। जी, जी, जी।
तो अगर हम ऐसे समर्पित हो जाते हैं तो कोई भी बोझ नहीं आता, कोई टेंशन नहीं रहता, कराने वाला करा रहा है, जो होगा अच्छा ही होगा, क्योंकि कराने वाला सर्वशक्तिवान है।
जी, जी। तो परमात्मा कहते हैं कि समर्पण करना और कराना यही ब्राह्मणों का धंधा है। ये हेडलाइंस भी है।
जी।
और जो है ही ब्राह्मणों का धंधा, तो ब्राह्मणों के सिवाय और कौन जानेंगे। जैसे परमात्मा थोड़े में राजी नहीं होता, वैसे बच्चों को भी थोड़े में राजी नहीं होना है। मतलब इसमें ब्राह्मण, इससे क्या तात्पर्य है?
ऐसा है, दुनिया में भी कोई श्रेष्ठ कार्य के लिए ब्राह्मणों को निमित्त बनाया जाता है, वो तो जाति की बात है।
जी।
कोई भी श्रेष्ठ कार्य हो, चाहे वो बच्चे का जन्मदिन हो, उसका कोई भी शादी ब्याह हो, कोई भी अच्छे काम हो, कोई घर की पूजा नींव डालनी हो, पूजा पाठ करना हो, तो ब्राह्मणों को आगे रखा जाता है।
बिल्कुल, हाँ जी, नींव डालते हैं। बिल्कुल ऐसा।
तो परमात्मा कहता है वास्तव में तो सच्चे ब्राह्मण ब्रह्मा मुख से जो पैदा हुए, मुख वंशावली ब्राह्मण सच्चे ब्राह्मण हैं।
हम्म। जी, जी, जी।
तो आप बच्चे जिन्होंने परमात्मा से डायरेक्ट ज्ञान लेकर के ब्रह्मा मुख से अलौकिक जीवन बनाई, तो अभी आप समर्पित हुए, आपने तो अपने आप को कह दिया बाबा आपका सब तेरा है, ऐसे ही अपने समान दूसरों को भी बनाओ।
हम्म। जी। हम्म।
जैसे खुद समर्पण किया ऐसे दूसरों को भी समर्पित कराओ, ताकि उनको भी दुखों से आप मुक्त कर सको।
हाँ जी। हम्म।
जब तक वो भी समर्पित नहीं होंगे तब तक दुख अशांति से छूट नहीं सकते। तो ये बहुत बड़ी बात है कि ये हमारा धंधा बन जाए।
हम्म, हम्म, हम्म।
यही जैसे हमारा बिजनेस है कि हम समर्पित हों और दूसरों को समर्पित कराएं।
हम्म।
ये बहुत ऊंचा कार्य है परमात्मा के आगे अर्पित करा देना। जैसे आज देवी देवताओं के आगे बलि चढ़ाते हैं, वो तो स्थूल रूप में बलि चढ़ा करके किसी की हत्या की, परमात्मा कहता है ये तो सूक्ष्म बात है कि बुद्धि से सब कुछ समर्पित कर दिया जाए, प्रभु जैसे आप चलाएं, जैसे आप रखें, तो समर्पित हो जाएगा तो कोई भी प्रकार का दुख नहीं आएगा उसके।
हम्म। हाँ जी। हम्म। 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 ऐसा महावाक्यों में यदि आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि जितना निश्चय बुद्धि होंगे उतना ही सभी बातों में विजयी होंगे। निश्चय बुद्धि की कभी हार नहीं होती। हार होती है तो समझना चाहिए कि निश्चय की कमी है। और इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि कोशिश अक्षर कहना ही कमजोरी है। कमजोरी को मिटाने के लिए कोशिश शब्द को मिटाना है। निश्चय से विजय हो जाती है, संशय लाने से शक्ति कम हो जाती है। और निश्चय बुद्धि बनेंगे तो सबका सहयोग भी मिलेगा।
फिर सब अ, ये जो हमने बात करी कि निश्चय बुद्धि विजयंती, और फिर जब इंसान कहता है कि मैं ट्राई करूँगा करने की, तो इसमें कहेंगे
मतलब ये संकल्प की कमजोरी ही है।
जी।
कोई कार्य हमको नहीं करना होता है।
हाँ जी।
मान लो आज हमको कहीं जाने की इच्छा नहीं अंदर से, और आप बहुत प्रेशर कर रहे हैं, आपको आना है, आपको आना है, तो हम उसको टालने के लिए क्या कहेंगे, कोशिश करेंगे।
जी, जी, जी। हम्म। जी।
ये टालने की भाषा है।
हम्म।
तो जब ये शब्द जहाँ आता है, कोशिश करेंगे, हो जाएगा, कर लेंगे, तो माना ये आपके संकल्पों में दृढ़ता नहीं है, आपको निश्चय नहीं है कि हमको विजय मिली थी, विजयी बने थे, हमने इन विकारों पर विजय कल्प कल्प पाई थी, हम ही पाएंगे।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये निश्चय अपने आप में भी विश्वास चाहिए, बाबा में भी विश्वास चाहिए।
जी।
बनाने वाला कौन है, कौन कह रहा है बच्चे तुमको मैंने ऐसा बनाया था, तुम विजयी रत्नों में आए थे, तुम देवता बने थे, अब फिर से बनना है।
हम्म। जी। हाँ जी। हम्म।
तो निश्चय जितना है अपने आप में, अपने पिता में, अपने श्रेष्ठ पार्ट में, उतना उसकी विजय हुई पड़ी है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन अगर वो बार बार कहता है बने होंगे तो बन जाएंगे, कोशिश करेंगे, माना संकल्प में दृढ़ता की कमी है।
हम्म।
उस दृढ़ता को बढ़ाना है।
जी।
संकल्प दृढ़ है, जरूर करेंगे, हो जाएगा, हम ही तो बने थे, हमको बन के दिखाना है। तो ये निश्चय की भाषा है।
हम्म।
तो निश्चय बुद्धि विजयंती, वो निश्चिंत रहता है क्योंकि हम बने थे, बनेंगे।
जी, जी, जी।
पेपर तो आएंगे, माया अपना सामना करेगी, वार आजमाएगी, लेकिन हमने पाई थी विजय और पाएंगे। अगर ये निश्चय है तो कोई बात में टलेंगे नहीं, हिलेंगे नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म। बिना निश्चय के यदि हम कोई भी कार्य करते हैं तो फिर पहले से ही एक तरह से हार हो जाती है।
कमजोर संकल्प ही हार ले आते हैं ना, कमजोर संकल्प, पता नहीं हम बन पाएंगे या नहीं बन पाएंगे, हमारे संस्कार तो बहुत कड़े हैं।
जी, जी, जी।
ऐसे कई ब्राह्मण आत्माएं भी कमजोर संकल्प करके चलती हैं।
सब आगे चलते हैं तो आगे इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि विघ्न तो आएंगे, उन्हों को खत्म करने की शक्ति है, सदैव समझो कि ये पेपर है। अपनी स्थिति की परख ये पेपर कराता है। पेपर में भी भिन्न-भिन्न प्रकार के क्वेश्चंस होते हैं, कभी मनसा का, कभी लोकलाज का, कभी संबंध का, कभी देशवासियों का क्वेश्चन आएगा, परंतु इसमें घबराना नहीं है, गहराई में जाना है।
पेपर तो जब हम प्रवृत्ति में रहते हैं, समाज में रहते हैं, तो कई बातें लोगों के सामने से भी आती हैं।
जी।
जैसे लोक लाज की बात है कि अगर हमारी यूनिफॉर्म में भी कोई आता है, सफ़ेद ड्रेस पहनता है, पता नहीं लोग क्या कहेंगे, ये ऐसा सोचेंगे, पता नहीं इसको क्या हो गया।
जी। हाँ जी।
तो ऐसे ऐसे पेपर्स हर एक के सामने आते हैं, किसी न किसी रूप में, कभी समाज के द्वारा आता है, कभी परिवार के द्वारा आता है, कभी अपने ही संस्कारों के द्वारा आता है।
हाँ जी। जी। हम्म।
लेकिन अगर पेपर समझते हैं तो पेपर में हमको पास होना है।
जी।
विद्यार्थी के आगे कोई भी प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, कई प्रकार के पेपर में प्रश्न होते हैं और उन प्रश्नों में जो सरल होता है वो पहले कर लेता है।
जी। बिल्कुल।
तो परमात्मा भी कहता है बच्चे अगर मान लो कई प्रकार के पेपर आ रहे हैं तो धीरे धीरे परमात्मा का साथ लेकर के योग युक्त हो करके उनका सामना करो, पास हो जाओगे।
हम्म। बिल्कुल।
क्वेश्चन नहीं करो, घबराओ नहीं, गहराई में जाओ कि हमने तो बार बार इस पर विजय प्राप्त की है, कई बार विजयी बने हैं, इन पेपर को क्रॉस किया है, ये कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म।
तो जब वो गहराई में गया, कलप कलप की स्मृति जब उसके बुद्धि में आ गई, गहराई में जाना माना उसको पिछली स्मृति आ गई कि हमने तो इस पेपर को पास किया था और मुझे ही पास करना है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो संकल्पों में जो दृढ़ता आई, उस दृढ़ता के कारण वो विजयी बन गया।
हम्म। हम्म।
इसलिए पेपर तो हर एक के सामने आता है और आएगा।
हम्म।
परमात्मा कहता है सृष्टि पेपर हाल है, पेपर नहीं आएगा माना स्थूल में कोई हमारे आगे लिखत पेपर नहीं आएगा।
जी।
हम यहाँ से बाहर उठेंगे, कोई अपमान कर देगा, कोई मान करेगा, कोई अपमान करेगा, कोई पूछेगा, कोई नहीं पूछेगा, कोई गुस्से में आ जाएगा, कहाँ गए थे, क्यों गए थे।
हाँ जी।
कई प्रकार के पेपर आते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
इन पेपर्स को पार करने के लिए अपनी स्थिति अच्छी बना लो, कुछ नहीं होता, नथिंग न्यू।
जी।
पास हुए थे, पास हो जाएंगे, गहराई में चले जाओ।
भाई साहब, इसी से संबंधित यदि हम परमात्मा के महावाक्यों में आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि सदैव चेक करो कि संकल्प रूपी फाउंडेशन मजबूत है। तीव्र पुरुषार्थी की चलन में ये विशेषता होगी जो उनके संकल्प, वाणी, कर्म तीनों ही एक समान होंगे। संकल्प ऊंच है और कर्म कमजोर हो तो उनको तीव्र पुरुषार्थी नहीं कहेंगे। तीनों ही समान चाहिए। सदैव ये समझना चाहिए कि जो कि माया कभी-कभी अपना रूप दिखाती है, ये सदैव के लिए विदाई लेने आती है। भाई साहब, इसमें ये जो शब्द है तीव्र पुरुषार्थी और इसकी जो परिभाषा है, हम चाहेंगे इसको आप थोड़ा और स्पष्ट करें।
ऐसा है कि कई पुरुषार्थी बच्चे जो हैं बाबा के, वो सोचते बहुत ऊंची ऊंची बातें हैं, हम ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, लेकिन प्रैक्टिकल कर नहीं पाते।
जी। जी। हाँ जी। हम्म।
कथनी और करनी में अंतर हो जाता है, अंदर के संकल्प और बोल में भी अंतर हो जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
परमात्मा तीव्र पुरुषार्थी उनको कहता है जिनका सोचना, बोलना और करना तीनों समान होता जाए।
हाँ जी। हाँ जी। हम्म।
इसके लिए हमें बहुत लक्ष्य ऊंचा रखना चाहिए कि जिस प्रकार के हमारे संकल्प चल रहे हैं, संकल्पों पर हमारा पूरा ध्यान हो कि जब हमने अपने संकल्प में ये सोच लिया कि मुझे ऐसा बनना है, तो हमारे बोल, हमारी चलन, हमारे कर्म भी उसी अनुसार होने चाहिए।
हम्म। हाँ जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर कर्म में साधारणता है, सोच में है हम देवता बनेंगे, हम श्री लक्ष्मी श्री नारायण बनेंगे, बहुत ऊंचा सोच है, लेकिन कर्म में अगर नहीं दिखाई देता है तो उसका प्रभाव नहीं पड़ता।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
वो रायल चलन हो जाए, बोल चाल हो जाए, दिखाई दे, पर्सनैलिटी ऐसी, व्यक्तित्व तो ऐसा बनता जाए व्यक्ति का जो सबको लगे कि हाँ ये तो इस संसार में रहते भी सब दिव्य गुणों से संपन्न है।
जी। हम्म।
तो दिव्यता हमारे कर्म में आती जाए। इसलिए परमात्मा कहता सिर्फ सोचो नहीं, लेकिन जो सोच रहे हो वही बोलो, वही करो, समानता आ जाएगी और इस समानता के आधार से आपका पुरुषार्थ तीव्र हो जाएगा। दूसरों को लगेगा कि ये जो कहते हैं वही करते भी।
हम्म, बहुत सुंदर भाई साहब। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इंसान जो है, जो सोचता है और जब कर्म में आता है तो कहीं और, मतलब उसकी तरफ से नहीं लेकिन दूसरे की तरफ से विघ्न आ जाते हैं, तो इसको क्या कहेंगे?
दृढ़ता है अगर, कमजोर संकल्प नहीं है तो फिर बातें तो आएंगी, उनको डोंट केयर करेगा।
जी। जी। हम्म।
अगर बातों के प्रभाव में आ गया तो फिर कर तो सकता नहीं है, सोच तक ही रह जाएगा।
हम्म।
इसलिए भले परीक्षाएं आएंगी, कोई को मान लो मंजिल पर पहुंचना है और उसको लक्ष्य है कि मुझे पहुंचना ही है, कितनी भी हवा आए, तूफान आए, बर्फ पड़ जाए, संकल्प में दृढ़ता है तो सबका पा, सबको पार करते करते अपनी मंजिल को पहुंच जाता है,
हम्म। हम्म। यानी हर विघ्न अपने आप ही पार हो जाता है यदि संकल्प हमारे ऊंचे हैं, श्रेष्ठ हैं और दृढ़ हैं।
टल जाएगा।
और अगर विघ्न आ रहे हैं और हम क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं दृढ़ता में कमी है। भाई साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इन्हीं महावाक्यों को हम अगले एपिसोड में और आगे बढ़ाएंगे और तब तक के लिए आपसे इजाज़त लेते हैं। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि यदि हम स्मृति स्वरूप बनना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है मोह को नष्ट करने के, और मोह नष्ट हो जाए उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने आप को पूर्णतः परमात्मा के ऊपर समर्पण कर दें। परमात्मा के ऊपर जितना हम समर्पित होंगे उतना ही परमात्मा के गुण शक्तियां हमारी हो जाएंगी और ईश्वर के सर्व खजानों पर हमारा अधिकार हो जाएगा। आज हमने ये भी जाना कि जितना जितना हमारा निश्चय बढ़ता है उतना उतना हमारी विजय होती है, और विजय हमारी सदा बरकरार रहे उसके लिए जीवन से इस कोशिश शब्द को हमें सदा के लिए निकालना है और तभी हमारी कशिश यानी अव्यक्ति कशिश बढ़ती जाएगी। आज हमने ये भी समझा कि तीव्र पुरुषार्थी का मुख्य लक्षण है कि उसके संकल्प, बोल और कर्म एक समान होंगे। हम सभी इन महावाक्यों को जीवन में धारण करते आगे बढ़ते चले, यही हमारी आप सभी के प्रति शुभ भावना है। अगले एपिसोड में इन्हीं महावाक्यों को और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए लेते हैं आप सभी से विदा। Omshanti.
मुख्य सार, तीव्र पुरुषार्थी अर्थात संकल्प, वाणी, कर्म तीनों समान हो। नष्टोमोहा बनने का सहज साधन है समर्पण करना। हम निमित्त हैं, चलाने वाला जैसे चलावे, हमको चलना है ऐसे समझना है। विघ्नों को खत्म करने की युक्ति, सदैव समझो कि ये पेपर है, विघ्नों से घबराना नहीं है, गहराई में जाना है।